हाथसे से जुड़ी एक बड़ी अब्डेट अब तक महुझा देते हैं हाथसत हास्ते में पुलिस की कारवाई में 20 लोग गिरफतार किये गए हैं कुछ महिलाओं से भी हाथस पुलिस लगातार पूच्टाच कर रही है सोर्सिच के हवाले से जानकारी मिल रही है 20 लोगों की CDR खंगाल रही हाथस पुलिस प्रदेश के कई जनपदों में दविश दे रही है ADG जोन आगराक ने कई जिलों में बनाई है पुलिस की टीमें और ये टीमें लगातार उन लोगों को पकड़ने का काम कर रही है जिन्होंने हाथस हत्याकान को अचान दिया है तो हत्रस हत्याकान जिसमें 121 लोगों की मौत हुई है कई लोग घायल है बेहत दुकद हाथसा कल आपने देखा मुक्यमंत्रियों की अजितनाद बेस्पतालों में घायलों का हाल जानने के लिए पहुंचे और अब आक्शन की बारी है 20 लोगों की गिरफतारी हुई है कु तलाश अपतेश कर दी है इसको लेकर हात्रस से लेकर मैनपुरी तक जगों पर चापे मारी की जा रही है पुलिस आयो जुकों और सेवादारों की तलाश में जुटी हुई है इनकी गिरफतारी के लिए पुलिस की कई टीमें घटित कर दी गई है उदर मैनपुरी में भी देर रात पुलिस की टीम पहुंची जहां आश्रम में सर्च ओपरेशन चराया गया पुलिस की टीम आश्रम के अंदर और बाहर करीब डेड़ घंटे तक मौझूद रही इस दौरान आश्रम में मौझूद लोगों से पूछताच की गई है लेकिन पुलिस की टीम को बाब करता अमरपाल जिसकी अभी तक गिरफतारी नहीं हुए है सूरजपाल आफ कीजिए तीन भाईयों में एक भाई सूरजपाल जो दूसरे नंबर का है देखिए बेशुमार इनके पास संपत्ती है अपने नाम पर कुछ नहीं है और सब कुछ इनों ने दूसरों के नाम पर रखा है यह वो आश्रम जिस पर आरोप लगाये जा रहे हैं कि गाउं के लोगों की जमीन पर कब्जा करके इसको बनाया गया है सुमिच शर्मा हमारे साथ और जानकारी के साथ इसमें लाइव मौजूद है हातरस सीधे रूख करेंगे हातरस सुमिच शर्मा बड़ा सवाल यही है कि 20 लोग तो गिरफतार हो गए हैं लेकिन यह अमरपाल नामक जो की कई और नामों से भी जाना जाता है सफेद कपड़े पहनता था तो इसलिए सफेद सूट वाले बाबा हो गए बोले बाबा के नाम से भी जाना जानता है लेकिन यह सूरजपाल है कहां इसका कोई सुराग मिल पाया है आप लोग वहां से कैसे निकले थे और इसमें लगवग अभी जो जानकरी सामें आई है कि कुछ महिलाओं को भी हार्कस पुलिस में अपनी मिलिया है उनसे पूस्पास कर रही है एटी जी अनुपम पुलिस जनपत में कैम कर रही है एटी जी ने पूरे जन जोन में कई टीम म आउसकर रही है पुलिस पूरे मामने में क्या अरुपियों की गिरफतारी करेंगी है यह पुलिस फीड़िक परिवार के लोगते हैं लेकिन अब आक्शन की बारी है सुमिद 20 लोग गिरफतार होएं जानकारी यह भी मिल रही है कि कई महिलाओं से बीपूष ताच की जा र टेके पूरी रात हात्रस फुलिस में एक ध्यान चलाया है जिसमें कई जनपतरों में हात्रस पुलिस की इन में है उसके आज़ातार पर मामने में दिश्थार से पुष्थाष जारी है अभी उसके आदार परुष्थास बाद कि यह जो वोले बाबा नामक शक्स है जिसका सत्संग चल रहा था इसके जो आपका भक्त हैं वो ना सिर्फ उत्तर प्रदेश बल्कि मद्द्देपरदेश में भी है दिल्ली में भी है राजस्थान में जो जानकारी मिल रही है कि ना सिर्फ उत्तर परदेश बल्कि और राज्यों में भी इसकी धर पकड़ के लिए टीमें बाहर निकलेंगी या और राज्यों की पोलिस संपर्क किया जाएगा अभी तो उत्तर परदेश में तलाश इसकी की जा रही है इस पूरे प्रकंड में लगवग 119 लोगों की अब तक बहुत की पुष्टी प्रशासरिक अठ्कारियों द्वारत की कही है क्योंकि इतना बड़ा आगड़ा है और मढने वालों की संक्या जो है कर दो जो दिल पहले वहां पहुंचते हैं काली कर मिस्तल पर परवर्चन सुर्ण के लिए और उत्तर प्रदेश के बाहर प्रदेशों में भी जाकर दविस देली सीडिया करगाली जारी जिसकी लोकेशन जहां ट्रैप हो रही है पुलिस वहां दविस देली जा रही है इस शक्स का पकड़ा जाना इस बाबा सूरजपाल का पकड़ा जाना जिसके लिए लगातार तलाश अप्तेश कर दी गई है पुलिस की बकाईदा एक कई टी में तयार की गई है इसकी धर पकड़ के लिए हम उमीद करेंगे जल्दी की गरफतारी हो बहुत शुक्री आपका सुमिछ जानकारी के लिए